दोस्तो हमारे चैनल घरेलू नस्के को लाइक करें, कमेंट करें, सेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं गरम पानी में घी मिला कर पीने के फाइदों के बारे में बात करेंगे दोस्तो आज कल की भाग दोड भरी जिंदकी में हमें कई परकार की साररिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है इन समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए लोग कई परकार के घरेलो नुस्के अजमाते हैं उन्हें घरेलो उपाई में सेकें गरम पाने में घी का सेवन देशी घी में विटामिन A, विटामिन B और विटामिन E, विटामिन K अच्छी मात्रा में होती है इसके अलावा घी में प्रोटीन और फेट भी पाया जाता है जो हमारे सरीर को मजबूती परदान करता है मोसम के अनुसार घी में विटामिन की मात्रा ब्यदलती रहती है बरसात और जाड़े के मोसम में पसो को हरी घा सदिक मात्रा में खाने को मिलती है उस समय के घी में विटामिन की मात्रा भी बढ़ जाती है दोस्तो आईए जानते हैं गरम पानी में घी मिला कर पीने के फायदों के बारे में कबज से राध दिलाता है गरम पानी में घी दोस्तो भारत में कई लोग कबज की सिकायत से परेशान है उन्हें परतिदिन मल त्यागने में कटनायों का सामना करना पड़ता है गरम पानी में घी मिलाकर पीना एक रामबान घरेलू उपाए हैं देशी घी में ब्यूटरिक एसिड की भरपूर मात्रा में होता है यह एसिड कबज की समस्व को दूर करने में मददगार होता है इसके अलावा गरम पानी में घी का सेवन पेट की गैस एसिडिटी से रहत पहुचाता है इसके सेवन से मल की कठोरता कम हो जाती है यह सरीर के मेटाबोलिजम में भी सुधार करने में भी मददगार साबित होता है हड्यों के लिए दोस्तो गरम पानी में घी मिला कर पीने का फाइदा हमारी हड्यों को भी मिलता है दोस्तो देशी घी में विटामिन के पाया जाता है सरीर में विटामिन के की कमी होने पर ही हड्यों के जल्दी तूटने और आसानी से ना जुडने की समस्या होती है यह फाइदा तब और बढ़ जाता है जबकि घी को गरम पानी में मिला कर पिया जाता है इम्मुनिटी बढ़ती है दोस्तो कमजोर इम्मुनिटी की वज़े से हमारा सरी रासानी से बिमारियों की चपेट में आ जाता है गरम पानी में घी मिला कर पीना आपकी रोग परती रोधक चमता को तेजी से बढ़ाने में मदद करता है घी में कंजगेटेड लीनोलिक एसिड होता है जो इम्मिनिटी में सुधार करता है और सारेरी कमजोरी को दूर करने में मदद करता है यादास्त बढ़ाने में दोस्तू अकसर उम्र बढ़ने के साथ ही कई लोगों की यादास्त कमजोर होने लगती हैं. कमजोर यादास्त को इंप्रूब करने के लिए लोग कई तरे के घरेलू उपाये करते हैं. परति दिन एक चम्मच देशी घी गरम पानी में मिलाकर पीने से यादास्त में सुधार क किया जा सकता है एक अध्यन में भी घी इसमन सकती बढ़ाने वाला रसायन माना गया है आखों के लिए दोस्तों परती दिन एक चम्मच घी गरम पानी में मिला कर पीने से हमारी आखों को भी लाब मिलता है देशी घी में विटामिन A की मात्रा होती है शरीर में विटामिन A की कमी आखों की द्रश्टी को परभावीत करती हैं घी के सेवन से आखों के स्वास्ते के लिए जरूरी पोसक ततों मिल जाते हैं यदि घी गरम पानी के साथ खाया जाए तो इसके फायदे कई गुना बढ़ जाते हैं हर्दे के स्वास्ते के लिए लाबकारी दोस्तो रोजाना एक चम्मच देशी घी गरम पानी में मिला कर पीने से हरदे का स्वास्ते भी बैतर हो सकता है सरीर में हानिकारक कोलेस्ट्रोल की मात्रा बढ़ जाने से दिल से सम्मंदित कई बिमारिया होने लगती है एक वेग्यानिक रिसर्च में यह बताया गया है कि घी में कोलेस्ट्रोल को नियंतरित करने वाले गुण पाये जाते हैं जो सरीर में अच्छे कोलेस्ट्रोल को बढ़ाने और बूरे कोलेस्ट्रोल को घटाने में मदद करते हैं कैंसर से बचाओ में सायक होता है दोस्तो गरम पानी में घी का सेवन कैंसर जैसी बिमारी से बचाओ में भी सायक साबित हो सकता है दोस्तो एक सोद के नुसार घी में कारसी नोजेन यानी कैंसर से बचाओ करने वाले गुण मौझूद होते हैं इसके अलावा देशी घी में मुझूद लेलोनिक एसिड कोलन कैंसर को रोकने में भी मदद करता है ध्यान रखे कैंसर एक घातक बिमारी है इस बिमारी के होने पर उचित्र ट्रेटमेंट की जरूरत होती है इसलिए इस उपाय को डोक्टर की सला से करें और जरूरी ट्रेटमेंट लें तवचा को निखारे गरम पानी में घी का सेवन दोस्तु गरम पानी में घी का सेवन आपकी तवचा के स्वास्ते को बहतर बनाने में कारगर साबित हो सकता है नियमित रूप से घी का सेवन आपके होट और तवचा फटने की समस्य को भी दूर करता है घी में विटामिनी पाया जाता है जो तवचा के लिए जरूरी पोसकता तो है गरम पानी में घी मिला कर पीने से आपकी तवचा कोमल और मुलायम हो सकती है दोस्तो आईए जानते हैं गरम पानी में घी मिला कर पीने के नुकसान के बारे में दोस्तो यदि देखा जाए तो गरम पानी में घी मिला कर पीने के फायदे अधिक मिलते हैं फिर भी किसी भी चीज का अती सेवन और विसेश परिस्तितियों में सेवन आमारे सरीर को नुकसान पहुचा सकता है दोस्तो आईए जानते हैं कब न करे गरम पाने में घी का सेवन दोस्तो एक बार में बहुत अधिक मात्रा में घी का सेवन नुकसान पहुचा सकता है इसलिए संतुलित मात्र में इसका सेवन करें और स्वास्ते लाब उठाएं दोस्तो डोक्तर कुछ बिमारियों में घी के सेवन कम करने की सलाद देते हैं इसलिए यदि आप किसी बिमारी के लिए दवाईयों का सेवन करते हैं तो डोक्तर की सला अनुसार गरम पानी के साथ घी का सेवन करें दोस्तु घी का बहुत अधिक सेवन करने से हमारा पाचन तंत्रू से पचाने में असमर्थ हो सकता है जिससे उल्टी आउड दस्त की समस्या हो सकती है दोस्तों गर्बवती महिलाएं डोक्तर की सला से गरम पानी में घी का सेवन करना चाहिए क्योंकि सभी की गर्बवस्ता एक समान नहीं होती है दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें